हेलो दोस्तों, नोटिफाई Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं free smartphone tablet योजना के बारे में। फ्रेंड, अगर आपको भी free smartphone tablet योजना का लाभ लेना है तो सबसे पहले आपको Digisakti Portal से E-Kyc करना है। E-Kyc कैसे करना है इसके बारे में आपको जानकारी दी जाएगी। इसके अलावा जितने भी कैंडिडेट है अपना E-Kyc पहले से कंप्लीट कर लिए हैं उनका लिस्ट यहाँ पे जारी कर दिया गया है। वे लोग अपना लिस्ट जो है कैसे देखेंगे, कहाँ से डाउनलोड करेंगे, उनके बारे में बताया जाएगा। और UP free smartphone tablet Yojana का जो लास्ट डेट है यह कब तक रखा गया है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वीडियो में आपको बताया जाएगा। आप लोगों से छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप लोग नए होंगे या फिर मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड, जितने भी कैंडिडेट होंगे उनको free smartphone tablet योजना का लाभ लेने के लिए सबसे पहले उनको Digisakti Portal पे E-Kyc करना अनिवार्य है। E-Kyc करने के लिए सबसे पहले आपको जो है गूगल पे आ जाना है। जैसे आप लोग जो है होम स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आपको सिंपली सर्च कर देना है डीजी शक्ति, ठीक है ना। जब ऐसे करके आप लोग सर्च करेंगे तो फ्रेंड आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा। आपको जो सबसे ऊपर यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, Digisakti Portal government of Uttar Pradesh वाला ऑप्शन आएगा। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड, जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे आपको जो है ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि E-Kyc thought मेरी पहचान पोर्टल। तो सिंपली आपको जो है इस पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड, जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस होगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ कि यूनिवर्सिटी बोर्ड, सोसाइटी या फिर काउंसिल, ठीक है ना। तो जो आपका यहाँ पे यूनिवर्सिटी होगा आपको यहाँ पे यूनिवर्सिटी अपना यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। और आप जो है जब अपना यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करेंगे उसके बाद यहाँ पे आपके कॉलेज या फिर इंस्टीट्यूट नेम शो होने स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप जिस भी कॉलेज या फिर इंस्टीट्यूट में अपना एडमिशन कराए होंगे आप उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे इतना करने के बाद जो आपके पास इनरोलमेंट नंबर होगा, इनरोलमेंट नंबर आपके मार्कशीट पे होता है, आपको जो है वही इनरोलमेंट नंबर यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद यहाँ पे एक कैप्चा कोड है, कैप्चा कोड आपको यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड, जैसे ही आप लोग जो है क्लिक करेंगे आपके सामने जो आपका स्टूडेंट डिटेल है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे शो होना स्टार्ट कर देगा, ठीक है ना। यहाँ पे जो आपका बेसिक डिटेल है, जैसे कि आपका नेम, आपके father name, date of birth, आपका जो ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर है, क्या है आपका यहाँ पे शो होना स्टार्ट कर देगा। और यहाँ पे आप दाएं साइड देखेंगे यहाँ पे वेरिफिकेशन स्टेटस आएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे आधार E-Kyc स्टेटस, ठीक है ना। अभी आधार E-Kyc स्टेटस में मेरा अभी पेंडिंग शो कर रहा है, ठीक है ना। और नीचे आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि verify thought the login using e Pramaan मेरी पहचान, ठीक है। तो सिंपली आपको क्या करना है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड, जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको दोबारा देखने को मिलेगा your data verification is under process. तो सिंपली आपको एक बार और इस पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड, जैसे ही आप लोग जो है क्लिक करेंगे आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आपको जो है मेरी पहचान पोर्टल पे आपको जो है यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करना है। जो लोग अपना यहाँ पे अकाउंट क्रिएट कर दिए होंगे उनको जो है यहाँ पे सिंपली यूजर नेम और पासवर्ड डाल के अपना एंटर करना है। उसके बाद साइन इन पे क्लिक कर देना। बट जिन्होंने अपना मेरी पहचान पोर्टल पे अकाउंट क्रिएट नहीं किया है तो आप लोग यहाँ पे नीचे देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ न्यू यूजर, मतलब न्यू यूजर। तो सिंपली आपको जो है यहाँ पे क्लिक कर देना है।
तो फ्रेंड जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे आप इस वाले होम पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपसे जो है आपका मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, आप लोग अपना मोबाइल नंबर एंटर करके यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप लोग जो है जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देंगे आपको ऐसा यहाँ पे इंटरफेस होगा। यहाँ पे बताया जाएगा कि आपके इस रजिस्ट्रेशन नंबर पे, मतलब आपके इस मोबाइल नंबर पे आपका ओटीपी गया है, तो आप जो है वही ओटीपी यहाँ पे एंटर करके यहाँ पे वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देंगे, ठीक है ना। उतना करने के बाद आपका जो आधार कार्ड में नेम होगा वही नेम आप लोग जो है यहाँ पे एंटर करेंगे। जो आपका जेंडर होगा आप अपना जेंडर यहाँ पे एंटर करेंगे। जो आपका यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ होगा, डेट ऑफ बर्थ आप लोग यहाँ पे एंटर करेंगे। पर्सनल मैसेज में आप इसको इग्नोर भी कर सकते हैं, चाहे तो यहाँ पे कुछ आप लोग एंटर भी कर सकते हैं। उसके बाद यूजर नेम में आप जो है आपका नाम रहेगा वही आपका नाम यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद पासवर्ड एंटर करना है। आप लोग अपने मतलब मन चाहा छः से लेके बारह डिजिट तक अपना यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं और दोबारा नीचे आपको जो है वही पासवर्ड यहाँ पे एंटर करना है। ओके, तो फ्रेंड जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे मैं यहाँ पे जो मेरा बेसिक डिटेल मैं यहाँ पे फिल कर दिया हूँ। उसके बाद आप लोग जब आएंगे तो यहाँ पे आपसे एक यहाँ पे प्लीज वैलिडेशन the expression यहाँ पे पूछा जाएगा, यानी कि यहाँ पे कौन सा वैल्यू यहाँ पे बन रहा है। तो आप इसको जो है यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग जो भी आपका प्लस होगा माइनस होगा, अगर यहाँ पे जैसे कि मेरा यहाँ पे प्लस दिया हुआ है ट्वेल्व प्लस एट यहाँ पे कितना होता है, तो यहाँ पे मतलब ट्वेंटी होता है, मैं यहाँ पे एंटर कर दिया हूँ। तो वैसे ही आपका यहाँ पे आएगा, आप उसको जो है अपना वैल्यू पुट कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे साइन अप पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही फ्रेंड आप लोग जो है साइन अप पे क्लिक करेंगे आप दोबारा इस वाले होम पेज पे आ जाएंगे। तो जो आप लोगों ने अपना यूजर नेम बनाया होगा वही यूजर नेम आपको यहाँ पे एंटर करना है। जो आप लोगों ने अपना पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट किया होगा पासवर्ड आप लोग को एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको टिक मारना है। टिक मारने के बाद यहाँ पे साइनिंग पे आपको जो है क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड साइनिंग पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस होगा। यहाँ पे जो है आपका आधार ई केवाईसी किया जाएगा। तो आप जो है अपना यहाँ पे आधार नंबर एंटर करेंगे। एंटर एंटर करने के बाद यहाँ पे आप लोग जो है किस माध्यम से अपना ओटीपी चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले ऊपर जो है मोबाइल दिया होगा। तो अगर आप लोग इस पर क्लिक करते हैं तो आपके मोबाइल नंबर पे ओ, मतलब ओटीपी आएगा। और नीचे आप लोग जो है ईमेल देख पा रहे होंगे। अगर आपको ईमेल पे अपना ओटीपी चाहिए तो आप लोग जो है सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। वैसे हर कैंडिडेट में मोबाइल नंबर एंटर होता है, तो सभी कैंडिडेट जो है मोबाइल वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है ना। क्लिक करने के बाद आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है कि I disagree, ठीक है ना। इस पे ऑलरेडी टिक होगा, बट आपको जो है इस पे टिक नहीं करना है। आप लोग अपने बाएं साइड देखेंगे तो यहाँ पे लिखा होगा I agree. तो जितने भी कैंडिडेट है आपको जो है I agree पे यहाँ पे टिक करना है और जो भी यहाँ पे वैल्यू बन रहा होगा वैल्यू आपको यहाँ पे पुट करना है। उसके बाद नीचे आप लोग देखेंगे यहाँ पे वेरीफाई थॉट E-Kyc वाला ऑप्शन आएगा, तो आप जो है इस पे सिंपली क्लिक कर दीजिएगा। तो फ्रेंड जैसे ही आप लोग जो है क्लिक करेंगे आपके आधार कार्ड में जो भी यहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर रहेगा उस पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी आप जो है यहाँ पे एंटर कर देंगे। अगर आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी नहीं गया होगा तो आप लोग के सामने यहाँ पे रीजनरेट ओटीपी वाला ऑप्शन आएगा, तो आपको सिंपली इस पे कर, मतलब क्लिक करके रीजनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। तो दोबारा आपके मोबाइल पे ओटीपी पहुंच जाएगा, ठीक है ना। ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पे आपको सिंपली वेरीफाई पे क्लिक कर देना है।
तो फ्रेंड जैसे ही आप लोग जो है क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है सक्सेस, ठीक है ना, your detail have been verify, ई प्रमाण मेरी पहचान, thank you, ठीक है ना। यानी कि आपका जो डाटा है यहाँ पे सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है और आपका ई केवाईसी भी कंप्लीट हो चुका है और आप लोग जो है एलिजिबल है इस, मतलब स्मार्टफोन टैबलेट योजना का लाभ लेने के लिए। अब दोबारा से जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग से बताया कैसे आपको लॉगिन करना है, वैसे आपको दोबारा लॉगिन हो जाना है। तो फ्रेंड जैसे ही आप लोग जो है लॉगिन होंगे, यहाँ पे पहले मेरा यहाँ पे पेंडिंग शो कर रहा था, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे वेरीफाइड शो कर रहा है। तो जितने भी कैंडिडेट आपको जो है ऐसे करके अपना प्रोसेस कंप्लीट कर लेना है और अपना जो है आधार ई केवाईसी वेरीफाइड कर लेना है, ओके। अगर फ्रेंड यहाँ पे आपका आधार ई केवाईसी स्टेटस जो है वेरीफाइड शो करा तो आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं, कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। अब यहाँ पे आपका काम खत्म हो चुका है। जैसे ही आपका फॉर्म यहाँ पे वेरीफाइड होता है, आपके कॉलेज के पास इन्फॉर्मेशन पहुंच जाता है कि इस वाले कैंडिडेट ने अपना आधार ई केवाईसी मतलब यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है, उनके पास मतलब आपका डाटा पहुंच जाएगा, ठीक है ना। तो आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, कुछ भी यहाँ पे कॉपी या फिर हार्ड कॉपी को कॉलेज में सबमिट करने की आवश्यकता नहीं है। और जितने भी कैंडिडेट अपना ई केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे, कॉलेज वाले के पास लिस्ट आ जाएगी, लिस्ट जो है यहाँ पे यूनिवर्सिटी को सेंड कर देगी। उसके बाद आपका जब भी यहाँ पे लिस्ट में नाम आएगा, आप लोग जो है स्मार्टफोन टैबलेट योजना के लिए एलिजिबल होंगे और आपको जो है स्मार्टफोन टैबलेट योजना का लाभ मिल जाएगा, ओके। तो फ्रेंड ये तो बात रही उन छात्रों के लिए जिन्होंने अपना अभी आधार ई केवाईसी नहीं किया था और मतलब मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है कैसे आपको जो है अपना आधार ई केवाईसी करना है, ठीक है ना। अगर यहाँ पे आपका जो है आधार ई केवाईसी वेरीफाइड है तो आपको जो है हंड्रेड परसेंट स्मार्टफोन टैबलेट योजना का लाभ मिलेगा, ओके। अब फ्रेंड यहाँ पे बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिन्होंने अपना एक महीने या फिर दो महीने पहले ई केवाईसी कर लिया, उन सभी छात्रों का जो है यहाँ पे लिस्ट आ गया है कि इनको स्मार्टफोन मिलेगा या फिर टैबलेट मिलेगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे आपको हम लिस्ट दिखाने वाले हैं और आपको हम बताएंगे कि कैसे आप लोग जो है अपना लिस्ट डाउनलोड करेंगे। उससे पहले मैं आपको एक छोटा सा और इन्फॉर्मेशन दूं कि बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो कमेंट करते हैं कि सर हमारा जो है यहाँ पे स्मार्टफोन टैबलेट योजना का ई केवाईसी करना या फिर ई मतलब मोबाइल मिलना, इसका लास्ट डेट क्या है। देखिए इसका अभी कोई लास्ट डेट नहीं है, ये हर साल मतलब हर साल आप लोग को जो है यहाँ पे स्मार्टफोन टैबलेट योजना मिलता है और इसका मतलब ये नहीं कि इस महीने मिलेगा फिर उस महीने मिलेगा, इसका महीने भी यहाँ पे डिसाइड नहीं है, ठीक है ना। तो आपको बारहों मासी आप लोग जो है अपना ई केवाईसी कर सकते हैं और आपको बारहों मासी स्मार्टफोन टैबलेट योजना का लाभ मिलेगा। बट आप लोग ये सोच के मतलब लेट मत कीजिए कि यहाँ पे हर टाइम मतलब ई केवाईसी होगा, हर टाइम जो है यहाँ पे स्मार्टफोन टैबलेट योजना का लाभ दिया जाएगा। तो आप जितनी जल्दी हो सके ना अपना यहाँ पे ई केवाईसी करके और अपना जो भी यहाँ पे मतलब जो भी प्रोसेस होता है उसको बढ़ा लीजिए, ठीक है ना। आप लोग इसका वेट मत कीजिए कि लास्ट डेट क्या है। बाकी आप लोग जितनी जल्दी अपना प्रोसेस आगे बढ़ाएंगे उतनी जल्दी आप लोग जो है स्मार्टफोन टैबलेट योजना के लिए एलिजिबल होंगे। बट यहाँ पे स्मार्टफोन टैबलेट योजना का कोई भी यहाँ पे लास्ट डेट नहीं है, आप जब भी चाहे अपना ई केवाईसी कर सकते हैं और यहाँ पे गवर्नमेंट चाहे बारह मासी में से किसी भी महीने आपके कॉलेज को स्मार्टफोन टैबलेट योजना का वितरण कर सकती है, ओके।
अब फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेरे पास जो है स्मार्टफोन टैबलेट योजना का लिस्ट है, ठीक है ना। और यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट एलिजिबल है उनका यहाँ पे लिस्ट जारी कर दिया गया है। आप लोग यहाँ पे डेट भी देख सकते हैं कि डेट ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन की कब इनका जो है स्मार्टफोन टैबलेट योजना का मतलब यहाँ पे लाभ दिया जाएगा। यहाँ पे आप लोग जो है डेट देख सकते हैं ग्यारह दस दो हज़ार चौबीस, यानी कि ग्यारह दस दो हज़ार चौबीस को यहाँ पे जितने भी लिस्ट में नाम रहेंगे उन सभी कैंडिडेट को जो है स्मार्टफोन का लाभ दिया जाएगा, ठीक है ना। अब सवाल ये उठता है कि कैसे आप लोग को पता चलेगा कि आप लोग जो है एलिजिबल है या फिर नहीं है। तो जितने भी यहाँ पे कैंडिडेट होंगे, ठीक है ना, तो आप लोग मतलब या तो यूनिवर्सिटी में अपना एडमिशन कराए होंगे, ठीक है ना, या तो आप किसी कॉलेज या फिर इंस्टीट्यूट में एडमिशन कराए होंगे। तो जिस भी कॉलेज या फिर इंस्टीट्यूट में आप लोग अपना एडमिशन कराए होंगे वे भी किसी यूनिवर्सिटी से संबंधित होंगे, ठीक है ना। तो आप जिस भी यूनिवर्सिटी से संबंधित होंगे ना उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको विजिट करना है और जो वहां पे नोटिस वाला सेक्शन होता है ना, आपको नोटिस वाले सेक्शन में देखना है। नोटिस वाले सेक्शन में आपको जो है लिस्ट मिल जाएगा। अगर आपके कॉलेज का लिस्ट आया होगा, अगर आपका नाम उसमें होगा तो आप जो है यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके नोटिस वाले सेक्शन में अगर विजिट करेंगे तो वहां पे अगर नोटिस आया होगा कि लिस्ट जारी कर दिया गया है तो आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। सबसे पहला तरीका यह है। सेकंड तरीका यह है कि आप जिस भी कॉलेज में अपना एडमिशन कराए होंगे ना, वहां पे जो नोटिस मतलब बोर्ड होता है वहां पे भी आप लोग जाके देख सकते हैं, या तो जो अपने क्लास टीचर है उनसे भी आप लोग बात कर सकते हैं और उनसे पूछ सकते हैं कि सर हमने अपना ई के वाई सी कराए हुए दो महीने तीन महीने हो चुके हैं, बट अभी तक जो है हम मतलब हमको कुछ यहाँ पे इन्फॉर्मेशन नहीं मिला है कि हमारा लिस्ट आया है या फिर नहीं आया है, या फिर हम एलिजिबल है या फिर नहीं है, ठीक है ना। बाकी यहाँ पे आप किसी भी माध्यम से, यानी कि आप लोग ये सोच रहे होंगे कि हम अपने बेस से घर बैठे किसी माध्यम से लॉगिन कर लें, registration number, email ID, mobile number डाल के जो है अपना लिस्ट में मतलब लिस्ट से नाम मतलब निकाल लें, तो ऐसा नहीं है, ठीक है ना। अगर कॉलेज चाहेगा तो ही आपको जो है अपना लिस्ट मिलेगा, या तो यूनिवर्सिटी अपना डाटा यहाँ पे अपलोड करेगा तो ही आपको जो है यहाँ पे लिस्ट मिल पाएगा। बाकी इसके अलावा कुछ भी यहाँ पे मतलब तरीका नहीं है कि आप लोग जो है दूसरे माध्यम से अपना यहाँ पे लिस्ट पा सकते हैं। बाकी जितने भी कैंडिडेट है जिनका ई के वाई सी हो चुका होगा ना, अगर कॉलेज वाले ने जितने भी कैंडिडेट है जिनका ई के वाई सी कंप्लीट हो चुका है, डाटा यहाँ पे सबमिट कर दिया होगा, मतलब दिया होगा, तो उनका लिस्ट उनके कॉलेज में आ गया होगा। आप लोग अपने कॉलेज में जाइए, उनसे बात कीजिए, कॉलेज वाले ही आपको जो है सही और सटीक जानकारी मतलब देंगे। बाकी एक बात की आप लोग के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, जिन्होंने अपना यहाँ पे दो महीने या फिर तीन महीने से मतलब अपना ई के वाई सी कंप्लीट कर लिया था ना, उन सभी छात्रों का धीरे धीरे यहाँ पे लिस्ट आना स्टार्ट हो चुका है। तो होपफुली हो सकता है कि नवंबर और दिसंबर में बहुत सारे छात्रों को यहाँ पे स्मार्टफोन या फिर टैबलेट योजना का लाभ दिया जाएगा। बाकी इसके आ, मतलब इसके पहले मैंने स्मार्टफोन टैबलेट योजना से रिलेटेड जो है वीडियो यहाँ पे डाल दिया है। बाकी जिनको नहीं पता है जाके वहाँ पे देख, देख सकते हैं, उनको मतलब वहाँ से आपको और भी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। तो फ्रेंड ये रही कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, में भी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो पसंद आएगी। इसके अलावा कुछ डाउट हो, कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। वीडियो पसंद आएगी लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and keep watching.